हेलो दोस्तों, मैं एक नया सीरीज शुरू कर रहा हूं जिसका नाम है ब्लॉगर थीम। आप अगर चाहते हैं कि आपकी खुद की वेबसाइट हो, आप ब्लॉगर के थ्रू पैसा कमाना चाहते हैं या वेबसाइट बनाना चाहते हैं और कैसा भी वेबसाइट बनाना चाहते हैं आप जो है, तो आज ये वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूँ किसी भी प्रकार की थीम ब्लॉगर में हम कैसे डाल सकते हैं, वर्डप्रेस वाली थीम कैसे डाल सकते हैं ब्लॉगर के अंतर्गत। मतलब कोई भी थीम डिजाइन कैसा भी हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है क्योंकि ये वीडियो यूट्यूब पर नहीं है। इस तरह का आप वीडियो यूट्यूब पर सर्च कर लेंगे तो आपको कोई भी वीडियो नहीं मिलेगा। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको ब्लॉगर में कैसे थीम इंस्टॉल करेंगे, यानी कि थीम नहीं इंस्टॉल करना सिखाने वाला हूं मैं आपको, बल्कि ये सिखाने वाला हूं कि आप किस तरीके से किसी भी HTML थीम को ब्लॉगर थीम में कैसे बदलने वाले हैं। ये वीडियो उनके लिए है जो अपनी वेबसाइट या अपना ब्लॉग बना करके पैसा कमाना चाहते हैं और थीम चाहते हैं कि हमारे हिसाब से हो। तो चलिए सबसे पहले तो मैं आपको एक बनी हुई वेबसाइट दिखाता हूँ। जैसा कि ये एक वेबसाइट बनी हुई है, आपको मैं दिखाऊं इसका यूआरएल, तो आप देखिए यहाँ पे ये यूआरएल है इसका है, जिसका नाम है Mehndi artist Lucknow dot com. ठीक है, आप इस वेबसाइट को गूगल में सर्च करेंगे, ठीक है, तो आपको सेम टू सेम ऐसे ही मिल जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये पूरा का पूरा एक सिंगल पेज रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन में बना हुआ है प्रॉपर वे में। इसके अंतर्गत सारे चीज़ें हैं जो होनी चाहिए एक वेबसाइट के अंतर्गत जो है प्रॉपर वे में सारा डिटेल्स में है। ठीक है, तो आप देख पा रहे होंगे कि जो प्रॉपर सारी चीज़ें चाहिए एक वेबसाइट के अंतर्गत वो यहाँ पर है। ये आप एक्सप्लोर करने के लिए है सारा कुछ इसके अंतर्गत जो है। यहाँ पे गैलरी को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं अपने हिसाब से। ठीक है, ऑटो स्क्रॉल भी इसके अंतर्गत दिया हुआ है। यहाँ पे आपको जो यूजर्स रिव्यू हमारे आते हैं उनको आप लगा सकते हैं। इसके अलावा इसमें एक और पार्ट आता है जो मैंने यहाँ पर हटा दिया है, जिसकी ज़रूरत होती है स्टाफ की तो नहीं है यहाँ पे। तो ये पूरा एक कंप्लीट जो चाहिए आपको सारा कुछ इसके अंतर्गत बना हुआ है। ठीक है, तो इस तरह का अगर आप कुछ चाहते हैं या इससे भी और अच्छे, तो ये थीम आपको एक तो फ्री में मिल जाएगी, सब कुछ फ्री का है, कुछ भी परचेज नहीं करना है। ठीक है ना, यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि ये HTML codex Website है जहाँ से आप थीम खरीद भी सकते हैं और फ्री का भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोनों मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे, फ्री का भी और परचेज वाला भी। जो अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ ये परचेज वाला थीम है, ठीक है ना। परचेज पे अगर मैं क्लिक भी कर दूँ तो इसमें हमें परचेज तो करना नहीं है। ये है तीस डॉलर का और ये है सेवेंटी नाइन डॉलर का है, लेकिन हमें इसे परचेज नहीं करना, हमें फ्री में यूज करना है। तो देखिएगा यहाँ पर ये फ्री वाला है जिसको मैंने यूज किया है, ये आप देख पा रहे होंगे, ये पूरा का पूरा प्रॉपर वे में है, ठीक है ना। और यही नहीं है, आप कोई भी थीम, ठीक है ना, कोई भी थीम जो भी आप चाहते हैं लेना, ठीक है, ये HTML codex है, आप किसी भी वेबसाइट से थीम ले लीजिए जो भी आपको इच्छा हो, ठीक है। मैं कोई ऐसा नहीं कहूँगा कि आप यही ले लीजिए। जैसे मैं आपको यहाँ पे ये होटल का थीम है, ये वाली थीम है जो मैं दिखा आपको दिखा रहा था अभी, ठीक है ना, ये थीम है वो जिसकी मैं बात कर रहा था। इसके अंतर्गत आप देखोगे तो फ्री डाउनलोड भी दिया हुआ है, ठीक है ना। लाइव प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ भी आपको दिख जाएगा फ्री का डाउनलोड है, यहाँ से रिमूव भी कर सकते हो आप इसको। तो मैं आपको यहाँ पर, ठीक है, जो कि मैं आपको दिखा पा रहा हूँ, ये वाली थीम हमारी है। अब इस थीम, इस थीम को मुझे अपने क्या करना है, सेट करना है कंप्यूटर में, ठीक है ना। तो इस थीम को हम कैसे सेट करेंगे ब्लॉगर के अंतर्गत जो है, ठीक है ना, सेम थीम को सेट करना सिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप। वीडियो थोड़ा लंबा बनेगा, लेकिन आप लोग को क्या करना है ना, कंटिन्यूअसली पूरी वीडियो देखनी है, तभी आप ये कर पाओगे दोस्तों, क्योंकि ये थोड़ा सा लंबा है वो, और जिन्हें इसे प्रॉपर वे में चाहते हैं, ठीक है ना, क्योंकि मैं आपको पूरा फ्री बेस में करके दिखा रहा हूँ कि कैसे करेंगे, आप सिर्फ मेहनत करके इसको आ, मतलब प्राप्त कर पाएंगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप इसको पूरा पूरा स्टेप बाय स्टेप देखो। तो ये थीम है, ठीक है ना, कुछ इस तरीके का। तो होपफुली आप यहाँ पे पूरा पूरा सब देख पाएंगे कैसे इसके अंतर्गत जो है सारे फीचर्स कंप्लीट हो रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से हम यहाँ पे फुली डिटेल्स में देख पा रहे हैं थीम को। चलिए मैं आपको कुछ और भी थीम दिखा देता हूँ इसके अंतर्गत जो है, ठीक है, जो आप सोचें कि आ, मतलब कोई भी थीम हम कर सकते हैं, ठीक है ना, कोई ये नहीं कि हम एक ही थीम कर सकते हैं। मैं आपके लिए जैसे कि मान लो मैं यहाँ ले लेता हूँ ई कॉमर्स।
तो यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं ई कॉमर्स में, तो हमारे पास सामने कई थीम दिख रही हैं। चलो मैं पहले ही ले लेता हूँ ये वाली और इसको ही चेक करता हूँ। तो ये भी फ्री में ही है और बाई करने का भी है। तो इसमें हम पहले लाइव देख लेते हैं कि इसका लुक क्या है और कैसे है, ठीक है। तो सारा कुछ मैं इस सेट करके दिखाऊंगा आपको, ये सेम टू सेम ऐसे ही HTML format में, ठीक है, जैसा आप यहाँ देख रहे हैं, ठीक है ना। तो प्रोडक्ट हमारे कस्टमर्स। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, कोई भी थीम आपको जो भी आपको पसंद आ रही है थीम, उसे क्या कर लेना है, डाउनलोड कर लेना यहाँ से है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करके हम क्या करेंगे, डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। अब इसे डाउनलोड करने के लिए, ठीक है, डाउनलोड करने के बाद में ये देखो थोड़े देर में ही डाउनलोडिंग यहाँ पे होने वाली है। तो ये हमारा थीम हो गया चालू डाउनलोड, ये हो रहा है डाउनलोड। अब लेकिन हमें जब थीम डालना है तो कैसे डालना है, थीम को डालने से पहले हमें कुछ और भी चीज़ें सीखनी पड़ेंगी। तो चलिए मैं आपको पहले बताता हूँ कि क्या सीखनी पड़ेंगी। देखो सबसे पहले ये है, आपको इस वेबसाइट पर आना है, यहाँ पर आपको मिलने वाला है, ठीक है ना, ये डिटेल्स। तो ये वाली जो डिटेल्स है आपको इस वेबसाइट पर मिलेगा। ये क्या डिटेल्स है, ये है कोड। यहाँ से आपको कोड मिलेगा पहले, क्योंकि ये कोड सभी वेबसाइट के लिए काम आएगा, तो इसको सीखना हमें है, क्योंकि किसी भी HTML website को हम कैसे करते हैं यहाँ से सीखना है ज़रूरी, ज़्यादा कुछ खास नहीं सीखने का है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसे ओपन करेंगे और इसमें हम देखेंगे हमें आना चाहिए H T M L, C S S, JavaScript, X M L और रिस्पॉन्सिव। ज़रूरी नहीं है कि आपको ये सब कुछ आता हो, अच्छे से आता है तो आप ज़्यादा कस्टमाइज कर पाएंगे, अच्छे से नहीं आता तो आप कम कस्टमाइज कर पाएंगे, ठीक है ना। ये स्ट्रक्चर है HTML का, अगर आपको आता है तो आपको पता भी होगा कि स्ट्रक्चर होता है। हम लोग CSS जो लिखते हैं हेड के अंतर्गत, वो बी स्किन टैग के अंतर्गत लिखते हैं, ठीक है ना, सी डेटा के अंतर्गत जो है। तो यहाँ पे हमें अपना CSS code रखना है और पूरे पेज में हमें सेक्शन और विजिट बनाने होते हैं, ठीक है। तो ये बस दो ही चीज़ बनता है इसके आ, मतलब पूरे पेज में। तो सेक्शन हम किसे कहते हैं और विजिट किसे कहते हैं, उसको समझने के लिए हम यहाँ पर थीम पर ही आ जाते हैं सीधा। जैसे देखिए ये होम सेक्शन का जो है हेड सेक्शन है, तो ये हेड सेक्शन के अंतर्गत आ गया, ठीक है ना। इसके अलावा ये हमारा अबाउट सेक्शन है, हम अबाउट सेक्शन में आ गए। ये हमारा रूम सेक्शन है, तो हम रूम सेक्शन में आ गए, ठीक है ना। ये हमारा लग्जरी लाइविंग सेक्शन है, ठीक है ना। ये हमारा सर्विस सेक्शन है, ये यूजर सेक्शन है, ये टीम सेक्शन है, ये हमारा फूटर सेक्शन है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने सेक्शन देख रखा है। अब ये सारे सेक्शंस हमें यहाँ पे क्रिएट करने पड़ते हैं, ठीक है ना। तो ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है, हमने यहाँ पे सेक्शन क्रिएट कर दिया है। ये हमारा एक सैंपल कोड है जो कि हमें रखना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसी सैंपल कोड को वहाँ पर रखेंगे तो हमारा कुछ स्ट्रक्चर इस तरह से बन जाएगा। इसको हेडर बोलते हैं, ये हमारा बॉडी सेक्शन है और ये फूटर सेक्शन है और ये हमारा साइड बार है। साइड बार में अगर हमें कुछ रखना है तो रखो, नहीं तो ना रखो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये हमारा स्ट्रक्चर है। पहले हम इस स्ट्रक्चर को ले चलेंगे और इसी को हम रख देंगे यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले करना शुरुआत कहाँ से है, ये हमारा ब्लॉगर है। मैं पहले वापस आ जाता हूँ कोडिंग सेक्शन से बाहर, ताकि जो है सभी लोगों को ब्लॉगर्स के बारे में पता होगा, नहीं पता तो आप क्या करिए, अपना जीमेल खोलिए। खोलने के बाद में यहाँ पे आपको मिलेगा ये ब्लॉगर। ब्लॉगर पर आप क्लिक कर दीजिए, आपका ब्लॉगर पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। इसमें आपको क्या करना है, न्यू जो है ब्लॉग बना लेना है। यहाँ से आप जाएंगे न्यू ब्लॉग, तो जिनको ना पता हो वो कमेंट कर सकते हैं, उसका भी वीडियो बना देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम आ गए टेस्टिंग में। आप सीधा हम आ जाएंगे यहाँ पे। टेस्टिंग हमने एक लिया है, ये हमारा एक ब्लॉग है, इसमें हमने कई ब्लॉग हैं, तो हम टेस्टिंग ब्लॉग पर काम कर रहे हैं। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, थीम में जाएंगे। थीम में जाने के बाद में ध्यान दीजिएगा आप लोग, ये यहाँ से हम ब्लॉग को देखेंगे। व्यू ब्लॉग पर हमने क्लिक कर दिया तो ये ब्लॉग हमारा अभी इसके अंतर्गत ये जो भी कंटेंट इसके अंदर है वो दिख रहा है यहाँ पर जो है, ठीक है। तो हम अब क्या करने वाले हैं, ब्लॉग के अंतर्गत जो है जो व्यू ब्लॉग हमने ओपन कर लीजिए अलग से, और हम अब जाएंगे इसके एडिटिंग सेक्शन में। तो यहाँ पे हम जाएंगे एडिट HTML में, ठीक है। इसके अंदर जितना भी कोड दिया हुआ है, ठीक है ना, वो हमें सब क्या कर देना है, रिमूव कर देना, ठीक है। तो भैया हम रिमूव कर दें तो कैसे रिमूव करना है, यहाँ से आप कर कर लो कॉपी और इधर आकर के यहाँ पर कोड सेक्शन वाले में इसे डिलीट करके और इसे पेस्ट कर दो। ये जैसे हम पेस्ट करें वैसे ही आप भी पेस्ट कर दीजिए और सेव पर क्लिक कर दीजिए। अब इसमें कह रहा है कि जो सेक्शन हमारा है एक नहीं दिया हुआ, ठीक है ना। तो भैया सेक्शन हम इसमें एक ऐड कर देते हैं। तो हम पहले क्या करते हैं, इसके अंदर जो बॉडी है जितना कंटेंट पड़ा भी है हम उसको सब रिमूव कर देते हैं, हमें इसकी अभी आवश्यकता ही नहीं है। और हम इधर से भी जो भी हमें ज़रूरत है इसको भी रिमूव कर लीजिए, इसकी भी कोई आवश्यकता नहीं है, ताकि मैं शॉर्ट में करके दिखा रहा हूँ ताकि समझ में आ जाए आपको। देखिए यहाँ पे हमने एक ये इम्पोर्टेंट लगा रखा है, बाकी पूरा HTML ही है, ये एक्स्ट्रा जो लगा रहे हैं। बॉडी में हम एक सेक्शन ऐड करेंगे यहाँ से, तो सेक्शन वाला हमारा ये वाला है, इसको हमने कॉपी किया ये हम इधर है कोड हमारा, यहाँ पर हमने पेस्ट कर दिया और देखते हैं कि ये अब सेव करके कोई भी इसमें अगर एरर नहीं होगी तो ये सेव हो जाएगा। ये सॉरी, ये एरर हो गया, इसमें कुछ है जो गड़बड़ हो जा रहा है, तो मैं यहाँ पर देख लेता हूँ कि क्या एरर हो सकता है। इसमें कोड में कुछ एरर हो रहा है हमारे दोस्तों। इसको मैंने किया तो है सही, फिर भी अपडेट फेल कर दिया इसने हमें एक बार फिर से। ओके, कोई बात नहीं है, ये अपडेट फेल कर दिया। तो मैं इसको एक बार रिवर्ट करता हूँ और मैं दोबारा इसे क्या करूँगा, मुझे इसमें थोड़ा सा ध्यान देना है। हम जैसा कर रहे हैं वैसे ही आपको करना भी है। यहाँ पे जो हमारा टाइटल सेक्शन है, ठीक है ना, ये ये टाइटल सेक्शन जो आ रहा है हमारा, हेड सेक्शन जो आ रहा है हमारा, यहाँ से ये हेड के अंदर का सारा का सारा हम क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे। तो हेड ऐसे छोटा मोटा हेड है नहीं, ये काफ़ी बड़ा हेड है। तो ये सी एस एस सारा लिखा हुआ है हेड के अंतर्गत। तो हम भैया इसमें आ करके और हेड को पूरा पूरा करेंगे रिमूव। तो थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको भाई, आप बस देखते चले जाओ। तो मैं नीचे तक रिमूव कर देता हूँ इसको, ताकि आपको भी ज़्यादा समय ना लगे। ठीक, हमने हेड को कर दिया बंद। यहाँ पर ये सिंपल कोड हो गया और बॉडी को ओपन कर दिया। ठीक, देखिए इसमें एरर जो होगी ना वो दिखता रहेगा आपको कि एरर्स है इसके अंदर जो है। तो जहाँ भी ये देखो स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, तो एरर ख़त्म हो गई यहाँ पर। अब हम इसके इसमें एक हम सेक्शन ऐड करेंगे। तो ये सेक्शन हमने कॉपी कर लिया और हम सेक्शन को अब पेस्ट करेंगे अपना। लेकिन अभी इसके अंतर्गत एक भी स्किन नहीं है, तो स्किन डालना अनिवार्य है हेड में और टाइटल डालना ज़रूरी होता है। तो हम यहाँ से ले लेते हैं ये अपना स्किन और इसमें स्किन को हमने पेस्ट कर दिया। अब इसको सेव करते हैं तो ये अपडेट हो चुका है सक्सेसफुली पूरा हमारा। <clears throat> और हम अभी देखेंगे यहाँ पर तो ये खुला हुआ है, अब इसके अंदर देखेंगे तो सब खत्म हो जाएगा, कुछ भी नहीं बचा हुआ है, सब गायब हो गया दोस्तों, ठीक है ना। तो ये तो हमने देख लिया, ठीक है। अब ये थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि मैं <clears throat> कि जो इसका कोड है कुछ खास कोड नहीं है दोस्तों। इसके अंतर्गत आपको जैसा कि मैंने बताया था आपको, मैं बड़ा करके थोड़ा दिखा देता हूँ आपको। ये जो इम्पोर्टेंट कोड था बस इतना ही लाइन का कोड था, ये कॉपी पेस्ट कर लीजिए वेबसाइट से जा करके। इतना ही हिस्सा है, कहीं और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं ऐड करना है। हेड और नीचे बॉडी है, बाकी कुछ है ही नहीं इसके अंदर जो है, ठीक है ना। सेक्शन वाला आपको वेबसाइट से मिल जाएगा। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप हमें कमेंट करिएगा, मैं आपकी हेल्प करने के लिए पूरा तैयार हूँ, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि भाई यहाँ पे ये सब तो हट गया, ठीक है ना, बाकी अब हमें मेन काम शुरुआत करनी है। तो मेन क्या शुरुआत करनी है, हमने थीम डाउनलोड कर लिया है, अब यहाँ पर शुरुआत करनी है, हम इसे ओपन कर लेंगे थीम को। तो देखिए यहाँ पर हमने थीम को ओपन कर लिया, इसे राइट क्लिक करके और एक्सट्रैक्ट करेंगे हम यहीं पे। तो एक्सट्रैक्ट कर लिया हमने इसको यहीं पे। इसका नाम है बूटस्ट्रैप के नाम से है ये, तो बूटस्ट्रैप ई कॉमर्स। तो भैया मैं बूटस्ट्रैप ई कॉमर्स पर चलता हूँ फटाफट। बूटस्ट्रैप ई कॉमर्स डेट के अकॉर्डिंग मैं फिल्टर कर देता हूँ, तो ये हमें टॉप में मिलना चाहिए। बूटस्ट्रैप ई कॉमर्स किधर है भाई, नज़र क्यों नहीं आ रहा है ये, तो कोई बात नहीं, ये आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर दिया हुआ है बूटस्ट्रैप हमारा, ये आ गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको ओपन करेंगे तो इसके अंदर हम देखेंगे हमारे पेजेस सारे दिख रहे हैं, ठीक है ना। हम यहाँ पर आपको एक पेज पहले सेट करना सिखाएंगे, उसके बाद बाकी पेज को सेट करना सिखाएंगे। एक पेज जैसे सेट करना आपको आ जाएगा तो बाकी पेज भी आपको सेट करना आ जाएगा। दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, इसको ओपन करके देख लेना है क्या ये चल रहा है या नहीं चल रहा, ठीक। तो आप देख पा रहे हैं ये पूरा पूरा हमारा ओके है, एकदम से थीम चल रहा है पूरा प्रॉपर में। तो इसी थीम को हम आपको सेट करना यहाँ पर सिखा रहे हैं, ठीक है। तो आपको चलिए सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर इस थीम को यहाँ से पहले हम ओपन करेंगे नोटपैड के अंतर्गत जो है, ठीक है। तो ये हमने ओपन कर लिया नोटपैड में जो है, ठीक है। तो काफ़ी आसान है, इसमें ज़्यादा कुछ आपको कठिन नहीं है कि बहुत कठिन हो, ठीक है ना। अब यहाँ पर हमें देख लेना है कि ये जो हमारी सी एस एस लिखा हुआ है, ठीक है, सी एस एस लिखा हुआ है, ये दो हमारे सी एस एस है, तीन सी एस एस है। हम इन तीनों सी एस एस को पहले हम क्या करेंगे, सी एस एस हम उसी वेबसाइट से उठा देंगे सीधा सीधा जहाँ से हमने इसको डाउनलोड किया था। तो अभी हमने जो डाउनलोड किया है यहाँ से देखिए डाउनलोड हुआ है, ठीक है ना। तो हम थोड़ा बैक जाएंगे तो ये हमने देखा यहाँ पर कि ये वाली थीम हमारी है, ठीक है ना, इस थीम पे है। तो हम पहले इसको राइट क्लिक करेंगे और इस पे हम जा करके इंस्पेक्ट कर लेंगे। इंस्पेक्ट क्या करने वाले हैं इसको ज़रा ध्यान से देख लीजिए। हम सी एस एस यहाँ से उठाने वाले हैं, नहीं तो हमें सी एस एस जा करके यहाँ से कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा पूरा पूरा। तो हम C S S copy paste नहीं करना चाहते हैं, इसीलिए हमने यहाँ पर क्या किया, वो इंस्पेक्ट कर लिया है। तो आपको थोड़ा सा इंस्पेक्ट कर लेना है, ये ज़्यादा कोई कठिन काम नहीं बता है जो आपको परेशान होने वाली बात है। कैसे इंस्पेक्ट करना है, कोई भी आप इसमें से जो, ठीक है ना, जितने भी हमारे सी एस एस वाली फाइल है और जावास्क्रिप्ट की फाइल है उन्हें इंस्पेक्ट कर लेना, ठीक है ना। तो मैं एक यहाँ पर सी एस एस की जो फाइल है वो इसी को इंस्पेक्ट करके आपको दिखाता हूँ, फिर करना मेन काम क्या हमें वो हम आपको बताएंगे जो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक सी एस एस की फाइल को पहले ओपन करता हूँ। ओके, ये भी हमारी इसमें एक्स्ट्रा सी एस एस जो दिख रहे हैं, अच्छा यहाँ से ये हेड वाली हमारी है, ये असली हमारी थीम यहाँ पर है। तो हमने इस, इस, इस लिंक को हम क्या करेंगे, ओपन कर देंगे। बस इतना सा काम खाली हमारा था, ठीक है ना, इतना सा काम था। तो यहाँ लाइब्रेरी से लेकर के हम यहाँ तक का हिस्सा कॉपी कर लेंगे। कॉपी करके हम अपने इस कोड में आएंगे और जा करके इधर पेस्ट कर देंगे। बस हम देख लीजिए यहाँ पे ध्यान से क्या किया हमने है, आपको देखिए ये हमने इतना पेस्ट कर दिया टॉप में। वही काम हमें बॉटम में करना है जो जहाँ पर हमारा जावास्क्रिप्ट लगा हुआ है दोस्तों। तो ये हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया, ये, ये पेस्ट कर दिया हमने काफ़ी। अब हम इसको एक बार फिर से टेस्ट करके देख लेंगे कि क्या हमारी ये वेबसाइट चल रही है या नहीं चल रही, क्योंकि अगर ये नहीं चल रही होगी तो नहीं चलेगी वहाँ पर भी। तो ये अभी भी चल रही है, इसे चलना ज़रूरी भी है। तो दोस्तों ये चल रही है, हमने सी एस एस भी चेक कर लिया। अभी हम कुछ काम की चीज़ें और भी सेट करेंगे इसमें, तो हम पूरा आपको दिखाएंगे। तो ये थोड़ा वीडियो लंबा होगा, लेकिन आप लोग परेशान ना होइएगा। हाँ दोस्तों, आप लोग हमें वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। देखिए हमें इस प्लेस को रिप्लेस कर देना है, तो हम यहाँ से क्या करेंगे, कंट्रोल एच, हमें इसके जगह पर रिप्लेस करना है क्या, ये वाला हमारा कोड। तो हम इसको जाएंगे कैसे रिप्लेस कर रहे हैं, क्योंकि हमें इसको हटा करके और अपना कोड सेट करना है। तो यहाँ पर हमने कर दिया पेस्ट, और यहाँ पर हम पेस्ट करने के साथ साथ में हम एक ये भी लिंक पेस्ट कर देंगे, ये लिंक कर देंगे। तो एस आर सी की जगह पर हमारे यहाँ पर हमने इसके जगह पर हमें हमें ये वाला चीज़ चाहिए, इसकी जगह पर हमें क्या चाहिए, ये वाली एस आर सी चाहिए। तो जहाँ जहाँ पर एस आर सी लिखा हुआ है, देखिए ध्यान से, ये इमेज एस आर सी लिखा है ना, हमें इन्हें इन्हें क्या कर देना, रिप्लेस कर देना बस खाली, ठीक है। जहाँ जहाँ भी एस आर सी लिखा हुआ है हम उस एस आर सी से रिप्लेस कर देंगे। हम इसको रिप्लेस इसलिए कर रहे हैं ताकि हम, हमें जो, जो पिक्चर्स हैं वो उसी लोकेशन से उठ जाए, ठीक है। तो ये हमने कोड में थोड़ा सा चेंजिंग कर लिया, ठीक। तो ये हमने काम कंप्लीट कर लिया है। अब कुछ और काम बचता है। काम क्या बचता है, इसके अंदर जहाँ जहाँ पिक्चर्स होती हैं, ठीक है दोस्तों, जहाँ जहाँ पर पिक्चर्स होंगी, जो ई एल टी लिखा होगा, ये जैसे ई एल टी लिखा हुआ है ना, तो ध्यान ये देना है कि इसके लास्ट में बंद होना जरूरी है हर टैग जो है इमेज का। तो मैंने इसको क्या कर लिया है, इसको भी मैंने इसके अंदर पेस्ट करके और ये वाला हमने बंद लगा दिया और रिप्लेस कर दिया हमने। तो सिर्फ एक ही रिप्लेस हुआ दोस्तों इसमें। ओ नो, इतना पूरा पूरा हमें ये रिप्लेस चाहिए था, लेकिन इसने सबको रिप्लेस नहीं किया क्योंकि इसके अंदर सब में नहीं मिल रहा है इसको। तो क्या है इसका सॉल्यूशन यहाँ पर, चलिए हम देख रहे हैं इमेज, क्योंकि हम जितने भी इमेज टैग लेंगे उनके साथ में हमें ये सब रिप्लेसमेंट करना ही है। तो इमेज का अच्छा, यहाँ पर जितने भी टैग ओपन हुए हैं लेकिन बंद नहीं हुए हैं, ध्यान दीजिएगा, मेटा टैग सारा का सारा खुला रहता है, इन्हें हमें बंद कर देना है। बंद इसलिए कर देना है क्योंकि हमें ये गूगल क्रोम एरर देगा, इन्हें बंद करना चाहिए, लेकिन ये लोग बंद नहीं करते हैं तो ये गलत बात है। तो यहाँ पर हमने इसे सबको क्या कर दिया, ऐसे क्रॉस करके बंद कर दिया। थोड़ा थोड़ा टाइम लगेगा, अब काम कर रहे हो तो आपको टाइम तो थोड़ा सा लगेगा ही जो है। जैसे देखिए यहाँ पर जो दिया हुआ है इन्होंने, ये लोगो लगा रखा है, इमेज देख देख करके हमें क्या करना है, इसे बंद कर देना। थोड़ा थोड़ा मैं छोटा कर लेता हूँ कोड को, और मैं देख देख करके जहाँ भी लग रहा है गड़बड़ है सबको बंद कर देता हूँ। स्लाइडर दोस्तों दिया हुआ यहाँ पर है इमेज, इसमें देखो ई एल टी लगा करके बंद ही किया है, तो ये काम तो इन्होंने अच्छा किया, लेकिन ये हमारे सी एस सी ओ की दृष्टि से भी बहुत ज़रूरी होता है। सी ओ में हमारे अगर ऐसा नहीं होता है तो गड़बड़ होता है। देखिए इसमें बंद किया है, काफ़ी काम तो इन्होंने किया है, बाकी काम किया नहीं है। ये प्रोडक्ट इमेज है, सो मैंने इसको कंट्रोल एच ये प्रोडक्ट इमेज हमने रिप्लेस मार दिया, नौ जगहों पे रिप्लेसमेंट इसने कर दिया है। तो चलो ठीक है, थोड़ा थोड़ा जहाँ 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 बचेगा हम बस देखते जाएंगे, कहीं छूटे ना पिक्चर्स, क्योंकि हमें बाद में अभी भी कुछ ना कुछ कमी रह ही जाएगी, छूट छाट जाता है तो। तो मुझे लगता है कि ये अब काम लगभग लगभग हो ही गया है, ठीक है। फिर भी मुझे कुछ ना कुछ इसमें बचेगा। सो मैं अभी क्या करूँगा, जहाँ पर बी आर टैग लगा होगा मैं उसे फाइंड कर लेता हूँ कि जहाँ पर मुझे कंट्रोल एच लगाइए और देखिए बी आर टैग ऐसे लिखा हुआ हो, उसको हमें रिप्लेस कर देना इस तरीके से। तो मैंने रिप्लेस मार दिया। तो दोस्तों इसमें कहीं भी बी आर टैग लगा नहीं है, इसलिए हमें दे दिया। अब हमारा काम होने वाला है कंप्लीट। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, हेड वाले सेक्शन के अंदर का जितना कुछ दिखा हुआ है इसको क्या करना है, कॉपी कर लेना है। तो मैंने यहाँ से देखो क्या कर लिया, कॉपी कर लिया। हेड का उठा करके हेड में रख देना है। आप देखने, देखिए ध्यान से कितना जल्दी और कितना आसानी से होने वाला है काम हमारा। देखिए यहाँ पे ये हमारा हेड सेक्शन है, थोड़ा मैं बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको पता चल सके कि कहाँ पे हम रखने वाले हैं। देखिए ये हेड सेक्शन है, ये मैंने इसके नीचे गया और यहाँ पर मैंने इसको कर दिया पेस्ट। पेस्ट करने के बाद में मैं इसे करूँगा कंट्रोल फोर, तो ये छोटा हो गया। स्क्रीन को छोटा करने के बाद में इसे एक बार मैं करूँगा सेव। देख लेता हूँ कुछ इसमें एरर ना हो, कुछ इशू ना हो। तो कह रहा है हाँ इशू है इसके अंतर्गत भाई जो है इसमें हमें कुछ गड़बड़ नज़र आने वाला है। तो क्या आने वाला है ये हमें बता रहा है 21 नंबर लाइन पे दिक्कत है। इसके अंतर्गत जो एंड लगा हुआ है, देखिए गूगल क्रोम जो ब्राउज जो हमारा गूगल का जो ब्लॉगर है, ये एंड की जगह पे ए एम पी सेमीकोलन लगाने के लिए बोलता है। ध्यान से देख लीजिए क्या लिखा है हमने, ये चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये ई एम पी, दोस्तों वीडियो लंबा हो रहा है तो आप लोग परेशान ना हो, बस और थोड़े ही समय में ये वीडियो रेडी हो जाने वाला है। हाँ, आप लोग तब तक वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आने वाले समय में जितने भी आपको थीम्स हैं सारे मैं आपको बताने वाला हूँ, थीम्स के बारे में यूज कैसे करना उनको है, कैसे इंस्टॉल करना है। तो अभी इसमें और कहीं तो कुछ नहीं लगा हुआ है, हालांकि हेड, हेड हमें एरर दे रहा है अभी भी। तो दोस्तों इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं एरर है हमें अभी भी।
कुछ तो इशू है, क्या है ये नहीं दिख रहा अभी भी। चलो देखता हूँ किस लाइन पर एरर है। अभी भी अभी भी उनतीस नंबर पे एरर दिखा रहा है भाई, उनतीस नंबर में तो ठीक है। क्या है issue? The element meta meta must be terminate by matching end tag. तो एंड टैग के थ्रू बंद नहीं हुआ है। ये वाली लाइन यहाँ से हटा दो जो है, कमेंट लाइन है वैसे, इससे कोई दिक्कत नहीं है। कहाँ पे कुछ इशू हो रहा है? ओहो, मुझे इशू नहीं दिख पा रहा है कि कहाँ पर इशू है। तो देखिए पहले मैं यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर इशू है, ये मेटा वाला, ये मेटा टैग दिखा रहा है। मेटा टैग हमने बंद नहीं किया। मेटा टैग देखो एरर में दिख रहा है, ये मेटा मस्ट बी क्लोज्ड। और देखिएगा यहाँ पे क्लोज हो गया है, एरर खत्म हो गई। देख लीजिए ये सेव दिखा देगा। तो ये हो चुका है सेव भैया। अब मुझे लेने वाला है पार्ट टू यानी कि बॉडी का सेक्शन। तो मैं यहाँ पर बॉडी का सेक्शन पूरा एक ही बार में उठाऊंगा। देखिएगा कमाल का होने वाला है। हालांकि इसमें कुछ ना कुछ एरर जरूर बचेगा, क्योंकि बॉडी सेक्शन तो होता ही है भाई बड़ा, और बॉडी सेक्शन बड़ा है तो एरर होने के चांसेस भी होते हैं हंड्रेड परसेंट। तो मैं कोड सेक्शन में तो हूँ ही, यही है कोड सेक्शन वाला मेरा, हाँ यही है। तो मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ कि यहाँ पर ये विजेट सेक्शन दिया हुआ है, इसको मैंने कर दिया, सॉरी, ये देखिए ये पूरा पूरा मेरा बॉडी सेक्शन का सेक्शन का मेन सेक्शन था, मैंने इसको ऐसे ही एक्सपेंड कर दिया था। अब देखो मैं इसको पेस्ट कर दिया पूरा का पूरा। पेस्ट करते ही देखो हमें एरर दिखने लग गया। यहाँ पर कुल मिलाकर के बारह सौ तिरासी लाइन हो रही है। बॉडी और HTML में एरर दिखा रहा है, इसका मतलब है कि हमारे ऊपर टैग में कहीं ना कहीं इशू है दोस्तों। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, शुरुआत से चलूँगा, एक बार मैं इसको टेस्टिंग करते हुए चलूँगा, नीचे तक का बढ़ूँगा। देखिए यहाँ पे हमें दिख रहा है एरर, ये डिव टैग में एरर दिख रहा है। क्यों दिख रहा है? इनपुट जो दिया हुआ है ना ये बंद नहीं है दोस्तों, इसलिए तो मैं ऐसे ही छोटा मोटा इशू देख लेता हूँ, कहीं भी इशू हो ना तो रेड कलर में इशू दिख जाता है। देखो यहाँ पर भी इनपुट टैग में इशू है, तो ये बंद कर दिया हमने। अब आपके सामने रिजल्ट जल्द ही आने वाला है। देखिए यहाँ पर हमने डिव टैग में इशू दिख रहा है, ये डिव देखो रेड दिखा रहा है, डिव टैग में ये एल टी सारे के सारे बंद होने चाहिए थे, बंद नहीं हुए, तो आपको ये इशू दिखेगा।
बॉडी में भी एरर ख़त्म हो चुका है। एक बार चेक करके देखते हैं कहीं भी इशू है। 740 नंबर पर एरर दिखा रहा है, मुझसे छूट गया 740 नंबर पर। 740 नंबर पर दोस्तों आ चुका हूँ मैं। देखिए यहाँ पर ये एंड लिखा हुआ है, इसकी जगह पर हमें ए एम पी कॉलन लिख देना है इस तरीके से। अब हम सेव करेंगे, कहीं भी इस तरह छूटा होगा इशू तो दिख जाएगा। ग्यारह सौ तिरानवे पे भी अभी छूटा हुआ है, ग्यारह सौ तिरानवे पर, ओके ग्यारह सौ तिरानवे ऑनलाइन पर इशू है कहीं 93, ये वही इशू है जो हमने अभी बताया था। तो मैं, मैंने ये छोटे मोटे इशू मुझे पता था, एक यहाँ भी दिख रहा है तो ये भी था ही इशू, और कहीं दिख रहा हो तो देख ले, अब तो नहीं दिख रहा है, अब शायद हो जाना चाहिए इसे। बारह सौ अट्ठावन अभी भी है कहीं इशू भाई, ये है, ये 58 पे एक ये है इशू, देख लीजिए आप लोग, समझिए कि कहाँ पे किस तरह का इशू बन सकता है। ये छोटे-छोटे इशूज ये आपको काफ़ी काम आने वाला है। तो दोस्तों अब हमारा प्रोडक्ट हो चुका है पूरा पूरा अपडेट, सेव हो चुका है। हम इसे करने वाले हैं व्यू। देखिए यहाँ पर भी कुछ भी नहीं आ रहा है। हमने कीबोर्ड में एफ फाइव प्रेस किया और देखिए हमारी वेबसाइट ई कॉमर्स वाली जो हमने आपको वहाँ दिखाया था ये पूरी की पूरी लोड हो चुकी यहाँ पर है। ठीक है, तो आप देख पा रहे हैं कि पूरा पूरा एकदम कम्प्लीटली यहाँ पर आ चुका है। होपफुली जैसा आपने वहाँ देखा था सब कुछ एग्जैक्टली आया है। कहीं थोड़ा बहुत जो है सी एस एस हमारा कोई छूटा हुआ है जो नहीं आया है, तो मुझे उसे एक बार चेक करना पड़ेगा, सी एस एस या जी एस, कोई भी एक छोटी फाइल कोई छूटी हुई है जो कि यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ है। तो मैं एक बार इसे चेक कर लेता हूँ कि पहले जी एस देख लेता हूँ नीचे से कोई हमारा सी एस एस या जी एस छूटा हुआ है जो अपडेट नहीं हो पाया है, जिसकी वजह से ये छूटा हुआ है। तो इसमें तो कोई भी ऐसा नहीं दिख रहा है जी एस में नीचे। अब हमें ऊपर जाना पड़ेगा, तो ऊपर मैं आ गया हूँ। कोई सी एस एस फाइल छूट गई हो हेड के अंतर्गत तो कोई सी एस एस फाइल तो भी नज़र नहीं आ रही भी। यस बिल्कुल, हाँ नहीं नहीं ये तो सही है एकदम। फेविकॉन है, फेविकॉन तो खैर चलो ठीक है, कोई और फाइल तो नहीं छूटी है दोस्तों, कोई फाइल तो मेरी छूटी नज़र नहीं आ रही है।
हम्म, कोई फाइल छूटी नहीं हुई है। कोई फाइल है जो, जो हमें इनके सर्वर पे नहीं मिल पा रही है, तो हमें उसको एक बार देखना पड़ेगा कौन सा सी एस एस फाइल है जो मिस कर रहा है हमारा ब्राउज़र। बाकी का सारा कुछ सब ओके है। और आप देखेंगे तो ये पूरा का पूरा हमारा कोड प्रॉपर वे में सब ऑटोमेटिकली वैसे के वैसे रखा हुआ है। तो कहीं कोई एक छोटी सी फाइल है जो हमसे मिस हो गई या कॉपी पेस्ट करने में, एक बार मैं कॉपी पेस्ट करने में भी देख लेता हूँ, हो सकता है कॉपी पेस्ट में भी कुछ छूट गया हो। तो ऐसा कुछ तो भाई दिख नहीं रहा है, कोई फाइल नहीं दिख रहा है ना कुछ दिख रहा है इसके अंतर्गत, हमें सारा कुछ ओके ही लग रहा है। ठीक है, तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करिएगा हमें। और जो हम ये छोटी सी स्लाइडर वाली जो वीडियो है, आ, स्लाइडर इस पर नहीं काम कर पा रहा है, जो स्लाइडर था हमारा, तो मैं उसको देखूंगा कि आखिर स्लाइडर में क्या छूट गया, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा होता जा रहा है। तो अगली वीडियो में मैं आपको इस चीज़ को, कमी को पूरा करने का प्रयास करूंगा कि मैं आपको अगली वीडियो में ये चीज़ दिखाऊं। आप देख पा रहे हैं स्लाइडर जो ये काम कर रहा है यहाँ पे काराउजल का, वो हमें लग रहा है कि बूट स्ट्रैप की फाइल जो है कुछ दिक्कत कर रही है यहाँ पर है, और कोई दिक्कत हमें नहीं है क्योंकि सब कुछ ओके है, बस बूट स्ट्रैप हमारा यहाँ पे अप्लाई नहीं हो पाया है। बाकी आप देख रहे हैं सब कुछ ओके है, परफेक्टली आ रहा है यहाँ पर। ठीक है, सारा कुछ प्रॉपर वे में ही है। तो प्रॉपर वे में स्लाइडर नहीं काम कर रहा है, बूट स्ट्रैप की जो क्लास है शायद वही मिस हुई है मुझे लग रहा है। तो मैं बूट स्ट्रैप को मैं एक बार ट्राई करके देखूंगा, तो बूट स्ट्रैप की ही इशू है और कोई दिक्कत नहीं लग रही है इसमें। तो इसमें बूट स्ट्रैप वाली ही एक क्लास लग रही है, थोड़ी मिस्टेक है, बाकी तो ओके ही लग रहा है सब कुछ। हम्म, बूट स्ट्रैप में ही कुछ इशू लग रहा है, बाकी कोई दिक्कत तो नहीं दिख रही इसके अंतर्गत, दोनों बाकी चल रहे हैं। ठीक है, तो दोस्तों बूट स्ट्रैप हम अलग से इसमें अटैच कर दें तो ये चल जाएगा। तो हम इसे करेंगे अगली क्लास में, यानी कि अगले वीडियो में। आप लोग हमारा ये पूरा देखिएगा कैसे हमने ब्लॉक को सेट किया अपने प्रॉपर वे में। तो नेक्स्ट वीडियो में हम ट्राई करेंगे इसे सही करने का, और इसके अलावा हम आपको अगली थीम भी सेट करना आपको सिखाएंगे, और इसके हम पार्ट को बाकी जो चेंजिंग करने वाले हैं पार्ट को तो देखेंगे। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।